वर्दा जिले के हिंगनगाट समध्रपूर्थ सेलो तैसिल में सोयाबीन किसानों को हेक्टरी 50,000 के मांग को लेकर पूर्व विदायक राजुतिमांडे जिलाधिकारी कार्या लेकर सामने एक दिन के लाक्षनिक उपोशन पर बैठे है कुशी तग्योद्वारा राजजजरकार और केंद्र ने सर्वेक्षन करने के जल्द ही आदेज दिये है मर्दा जिले के हिंगनगाट समध्रपूर्थ सेलो तैसिल एलाकों में सोयाबीन फसल बुर्शी खोड़ कीर और अन्य रोगों से फसल नश्ट हुई है जिसके चलते किसानों को 50,000 हेक्टर मौावजा देनी की मांग की गई है आज की स्थिति में किसानों की पूरी सोयाबीन रोग से नश्ट हुई है जिसे किसानों द्वारा अपने खेट के फसल नश्ट की जा रही है तो कुछ किसानों द्वारा ट्रैक्टर द्वारा कल्टिवेटर कर रभी फसल के लिए जमीन की मरमत शुरू की गई है पूर्व विधायक राजुती मांडे द्वारा पूर्व कृषि मंत्री शरत पवार से फोन पर बातचित की गई अर इस विशे से उनने अवगत किया गया तब राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा कृषित अग्यों की टीम भेश कर सर्विक्षन किया जाएगा साथ ही पचास हजार हिक्टर रुपए मदद पीडित के सानों को दी जाए जिसके लिए पूर्व विधायक राजुती मांडे जलादी कारी कारियाले के पास दो दीन के लिए लाक्षनिक उपोशन पर बैठे है इन वीचन नियूज के लिए हिंगन गार्ट से रवी अनुडकर के रिपोर्ट